दोस्तों आज के इस क्लास में आप सब लोग का स्वागत है। आज के इस क्लास में हम बात करने वाले हैं हिंदी के निबंध के बारे में। देखिए निबंध जो है ना बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। कुल मिला के आठ मार्क्स का प्रश्न रहता है आपके बोर्ड परीक्षा में, और इसमें आपको जो है ये समझ नहीं आता है कौन सा निबंध हम पढ़े, कौन सा निबंध को हम अच्छे से याद करें या फिर कौन सा निबंध एग्जाम में आ सकती है, ये चीज क्लियर नहीं होती है। और ये चीज बोर्ड भी तो क्लियर नहीं करती है ना कि आखिर ये सिलेबस है हमारा निबंध का, इसी पचास निबंध में से, इसी बीस निबंध में से, इसी दस निबंध में से हम पूछेंगे। तो ऐसा बोर्ड भी क्लियर नहीं करती है। स्टूडेंट भी परेशान रहते हैं कि भाई कौन सा मुद्दा पे हम बात करें, किस मुद्दे पे हम बात करें, याद करें, निबंध को हम जाने, ठीक है, ताकि एग्जाम में हम अच्छा से प्रिपरेशन कर सके। हर टॉपिक तो अपना देखो, हर चैप्टर रिफाइन है कि हर चैप्टर पता है कि ये ये चैप्टर्स है, अपना अच्छे से कंप्लीट करना रहता है। लेकिन निबंध के केस में ऐसा नहीं होता। निबंध को बेसिकली क्या होता है, कहाँ से पूछते है बोर्ड, पहले इसके बारे में बात करते हैं, फिर आपको महत्वपूर्ण जो भी निबंध है उसके बारे में अच्छे से बताएंगे। निबंध आपको बताएंगे, साथ ही साथ निबंध कैसे लिखना है वो भी आपको बताएंगे, ठीक है। तो तैयार है सब लोग? अच्छा ये टॉपिक है, है ना। देखिए आप लोग आ, का कमेंट आ रहा था आप लोग का ये टॉपिक के लिए, निबंध के लिए, भैया इंपॉर्टेंट निबंध बताइए। तो आइए आज हम यहाँ पे निबंध बता रहे हैं, ठीक है। देखो ऑलरेडी हम आपको आ, हिंदी का प्रॉपर किताब भी लिखे हुए हैं, गेस्ट पेपर वगैरह भी निकाले हुए हैं ना। तो आ, इतना सारा आइडिया है कि आपको अच्छा निबंध सेलेक्ट करके हम दे सकते हैं, ये आप श्योर रखो। आप इसमें से बस याद कर लेना, इसमें से क्वेश्चंस आपके एग्जाम में मिल जाएगी, ठीक है। स्टार्ट किया जाए, चलो ओके, सो स्टार्ट करते हैं। देखो अपने लोग का यहाँ पे जो है ना निबंध कहाँ से पूछता है बोर्ड, सबसे पहले अगर उसके ऊपर बात करें, निबंध बोर्ड कहाँ से पूछता है। देखो निबंध के केस में अगर बात करें ना, निबंध ज्यादातर केस में ये होता है कि जो भी उस समय करंट जो टॉपिक चल रहा होता है, ठीक है, जो भी करंट टॉपिक चल रहा होता है, ठीक है, वो टॉपिक से सवाल पूछा जाता है। जैसे जिस समय कोविड आया था तो कोरोना वायरस के ऊपर था, जिस समय बाढ़ आता है तो बाढ़ के ऊपर पूछा जाता है, कभी महंगाई बढ़ी हुई रहती है तो महंगाई पे आता है, जिस समय चुनाव होने वाला रहता है तो उसमें चुनाव पे पूछा जाता है, बहुत ज्यादा भ्रष्टाचार का केस सामने आता है तो भ्रष्टाचार पे आता है, है ना। कुछ करंट जो टॉपिक चल रही होती है मेनली बोर्ड जो है उसमें से एक टॉपिक जरूर ले लेती है। जैसे अगर बाढ़ आया हुआ है, कोरोना बढ़ा हुआ है, तो इसमें आपको बाढ़ या कोरोना से एक सवाल मतलब एक निबंध लिखने को बोला जा सकता है, है ना।
तो कुल मिला के आपके बोर्ड में अगर बात करें, बीएसईबी बोर्ड की अगर हम बात करें, हालांकि और बोर्ड के भी बच्चे भी इसको देख सकते हैं, लेकिन बीएसईबी बोर्ड की अगर बात करें, ठीक है, bihar board के बच्चों का, तो छह प्रश्न रहते हैं, छह में से एक बनाने रहते हैं और यही एक क्वेश्चन आप बनाएंगे उसके लिए कुल मिला के आठ मार्क्स आपको दी जाएगी। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना, ऑब्वियसली ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए तो इसके ऊपर बात करते हैं, ठीक है, क्लियर है। करंट जो टॉपिक टॉपिक चल रही होती है, देखो अभी के हम अकॉर्डिंग बता रहे हैं, लेकिन अगर आपका ऐसा जो है ना, जनवरी के मंथ में आप देख लेना, जनवरी के मंथ में अगर कोई भी वैसा चीज होता है जो कि अलग है सबसे, ठीक है, कोई वैसा घटना हो जाती है, ठीक है, तो उसके बारे में आप जरूर से एक बार पढ़ लेना, ठीक है, क्योंकि उसके बारे उससे संबंधित हो सकती है, आ जाए, जैसे कुछ भी चीज हो सकती है अचानक, है ना, ये कोई भी नया टाइप का बीमारी या फिर कुछ भी नया चीज, आकस्मिक कोई भी अलग तरीके से घटना, ठीक है, तो वैसे स्थिति में आप जो है उस टॉपिक को जरूर से याद करके रखिएगा, क्योंकि जनवरी के मंथ में, फरवरी वाला आपको याद नहीं रखना, जनवरी और दिसंबर इस मंथ को आप अच्छे से देख लीजिएगा। कोई भी वैसा टॉपिक अगर उस समय वायरल चल रहा होता है तो उससे बोर्ड एग्जाम में आ सकती है। बाकी अभी यहाँ पे इंपॉर्टेंट आपको, चलिए आपको बताते हैं। देखो कुल मिला के हम आपको पांच निबंध महत्वपूर्ण बताएंगे और इसी पांच में से आपको एग्जाम में मिल जाएगी। आप ज्यादातर चांस रखो कि आप इन पांच में से पांच आप याद रख लेना, ठीक है, ये मत करना कि पांच में से कोई एक याद रखना, पांच में से पांच आप अच्छे से प्रॉपर एक बार पढ़ लेना, ठीक है। इसको याद करने की जरूरत क्या है, एक बार बस पढ़ लोगे तो आपके मन में आइडिया, आपके माइंड में ये आइडिया हो गया कि भाई क्या क्या लिखा जाता है और क्या क्या लिखना चाहिए, तो आप अपने अकॉर्डिंग बढ़ा चढ़ा के लिख सकते हो, ठीक है। स्टार्ट किया जाए, स्टार्ट करें। चलो, तो आप लोग का कमेंट आ ही रहा है, स्टार्ट किया जाए। ओके चलो आज यहाँ पे देखते हैं यहाँ पे क्या अपने पास है। चलो देखो, सबसे पहले गेस एसे है आपके बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए, ठीक है, हमारे तरफ से दिया जा रहा है। इसमें सबसे पहला निबंध कौन सा दिए हैं हम, सबसे पहला अभी निबंध दिए हैं प्रिय खेल, ठीक है। देखो आपके एग्जाम में ना दो तीन चीज पूछे जाते हैं, एक तो प्रिय खेल, उसके बाद प्रिय कवि और प्रिय पुस्तक, ठीक है, और प्रिय ऋतु, इस टाइप से भी आ सकते हैं। ये तीन चार जो है ना प्रिय से संबंधित बहुत ज्यादा ये रहती है, मतलब एक प्रश्न तो दे ही देता है, प्रिय खेल या प्रिय कवि, प्रिय पुस्तक, ठीक है, प्रिय जो है ऋतु, ठीक है, ऐसा सवाल रह सकता है। तो हम यहाँ पे प्रिय खेल को लिए हैं, आप जो है वो प्रिय जो भी ये चार बताए हैं उस सबको भी देख सकते हैं अगर आपके पास अच्छा खासा समय है तो, ठीक है। <laughs> आज प्रिय खेल के ऊपर अगर आपको निबंध लिखने को बोला जाए तो आप कैसे लिखोगे, चलिए उसके ऊपर बात करते हैं। शॉर्ट शॉर्ट में देखेंगे, ज्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, लेकिन हम आपको शॉर्ट में अच्छे तरीके से यहाँ पे निबंध में दिए हुए हैं, तो आप इसको प्रॉपर देखेंगे तो कोई प्रकार की दिक्कत वाली बात नहीं है, आराम से आप इससे पढ़ सकते हैं, ठीक है। प्रिय खेल से संबंधित निबंध जो है आप इसको चाहेंगे तो कॉपी में नोट भी कर सकते हैं। चलिए प्रिय खेल के ऊपर निबंध आप कैसे लिखेंगे, इसके बाद हम आपको दूसरा जो महत्वपूर्ण है वो डबल स्टार मार्क्स वाला होगा वो आपको बताएंगे, ठीक है। आ जाओ यहाँ पे देखते हैं।
मेरा प्रिय खेल क्रिकेट है क्योंकि आज यह दुनिया का सर्वाधिक लोकप्रिय खेल बन चुका है। अब मेरा सबसे पहले प्रिय खेल सबसे पहले अपने से रिलेट करिए कि आपके ऊपर उस टॉपिक का क्या असर पड़ रहा है। तो आप ऐसे लिख दिए, मेरा प्रिय खेल क्रिकेट है क्योंकि आज यह दुनिया का सर्वाधिक लोकप्रिय खेल बन चुका है। इसके माध्यम से दुनिया के देशों में देशों में संबंधों का विकास हो रहा है। एक देश दूसरे देश में जा रहे हैं, संबंधों का विकास हो रहा है, वो चीज हम लिख दिए, है ना। उसके बाद देखो खेलों का महत्व, यहाँ पे एक टॉपिक बना दिए खेलों का महत्व। इसको आप क्या कर सकते हो, अंडरलाइन कर देना एग्जाम में, क्योंकि दो कलर का पेन से आप लिख नहीं सकते हो, तो एग्जाम में अंडरलाइन कर देना और बोल्ड कर देना उसी चीज को, ठीक है, दोबारा चला देना, तो ये हो जाएगा टॉपिक। और उसके बाद लिखना, खेल मनोरंजन और शक्ति के भंडार हैं। खेलों से खिलाड़ियों का शरीर स्वस्थ और मजबूत बनता है। खेलों के द्वारा उनके शरीर में चुस्ती, स्फूर्ति, शक्ति आती है। पसीना निकलने से अंदर के मल जो है बाहर निकल जाते हैं। खून का दौरा तेज हो जाता है, हड्डियों हड्डियां मजबूत हो जाती है, शरीर हल्का फुल्का बन जाता है, है ना। खेल का हम यहाँ पे महत्व बता रहे हैं या फिर खेल का फायदा हम बताए जा रहे हैं यहाँ पे, है ना। आगे चलते हैं। आगे यहाँ पे है खेलों का दूसरा लाभ यह है कि मैं मन आ, कि ये मन आ, को रमते हैं, ये मन को अच्छा लगता है खेल, कोई भी गेम आप खेलो मन को बहुत अच्छा लगता है। खिलाड़ी खेल के मैदान में खेलते हुए शेष दुनिया के तनावों को भूल जाते हैं। जब आ, मान लेते हैं कोई भी अगर क्रिकेटर क्रिकेट खेल रहा होता है मैदान में, वो जो भी दुनिया में टेंशन चल रहा था उसको भूल जाता है। जब भी कोई भी गेम खेले कोई भी खिलाड़ी, तो उसका ध्यान फुटबॉल, गेंद आदि खेल में लीन रहता है। संसार के चक्करों को भूलने में उन्हें गहरा आनंद मिलता है। शारीरिक खेलों के साथ साथ अन्य बौद्धिक जो है बौद्धिक तथा कलात्मक खेल जैसे कैरम बोर्ड, ताश, शतरंज आदि महत्वपूर्ण है। इससे हमारा मनोरंजन होता है, है ना। जब हम आ, सिंपल सी बात है, जब हम आ, जब खेल में लीन रहते हैं ना, तो जो भी दुनिया में चल रही होती है उस चीज को प्रॉपर भूल जाते हैं और वो सारी टेंशन हमारे मन से निकल जाता है और उससे जो आनंद हमें मिलती है ना, वो बहुत ही अलग गजब लेवल का होता है, ठीक है। चलो, तो ये यहाँ पे आपको आ, प्रिय खेल के बारे में आपको यहाँ पे बताए हैं। प्रिय खेल जो निबंध है उसके बारे में आपको यहाँ पे लिखना सिखाए हैं। आगे यहाँ पे लास्ट आपको कैसे लिखनी है, लास्ट आपको कैसे लिखनी है वो आप देखिए। लास्ट आपको लिखनी है भारत के प्रिय खेल, भारत के प्रिय खेल कौन कौन से हैं या फिर भारत में कौन कौन से खेल पहले खेले जाते थे, ठीक है। कबड्डी, खो खो, हॉकी, खेलकूद आदि भारत के जो है परंपरागत खेल हैं। आजकल यहाँ विश्व प्रचलित खेलों का बोलबाला है। पहले तो कबड्डी, खो खो और उसके बाद हॉकी, ये सब बहुत ज्यादा यहाँ चलता था, लेकिन आज के समय में यहाँ पर जो है विश्व प्रचलित खेलों का जो है बोलबाला चलता है, जैसे कि cricket, football, tennis, table tennis, badminton बहुत लोकप्रिय होते जा रहे हैं, ठीक है। तो ये आप इतना लिख दिए, आपका यहाँ पे प्रिय खेल से संबंधित जो निबंध था वो पूरा हो गया। तो अगर आपके एग्जाम में आएगा कि प्रिय खेल के ऊपर निबंध लिखने को, तो क्या आप <laughs> इस तरीके से अच्छे से नहीं लिख पाओगे?
इस तरीके से अच्छे से नहीं लिख पाओगे, ऑब्वियसली लिख सकते हो। तो चलिए अब यहाँ पे दूसरा जो है अपना निबंध जो है, दूसरा निबंध को देखते हैं, ठीक है। दूसरा महत्वपूर्ण निबंध, एक दो देखो अभी जो है सही जो बात करें, अभी आपको नहीं लग रहा है दूसरा निबंध ये होना चाहिए महत्वपूर्ण। दूसरा निबंध हम क्या दे सकते हैं, दूसरा निबंध हम ये दे सकते हैं, अभी जो है महंगाई बहुत बढ़ रही है, है ना, महंगाई बहुत बढ़ रही है, है ना, बहुत सारे लोग महंगाई को लेके जूझ रहे हैं, बहुत सारा जो भी सामान था वो महंगी हो गई है, तो इसके बारे में, महंगाई के बारे में आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए महंगाई के बारे में निबंध को कैसे लिखा जाता है, कैसे लिखना चाहिए आपके बोर्ड परीक्षा में ताकि आपको पूरा में पूरा मार्क्स मिले, तो इसके ऊपर बात करते हैं। आपको अच्छे से लिख के हम लाए हैं वो आपको बताएंगे, ठीक है, बस आप इसको अच्छे से देखिएगा। चलते हैं दूसरा यहाँ पे महंगाई, ठीक है। अब जो है महंगाई को आप जो है डबल स्टार मार्क्स आप लगा सकते हो, ठीक है। महंगाई को हम हम बोल रहे हैं आपको, ये डबल स्टार मार्क्स आप इसको लगा लीजिएगा, क्योंकि अब महंगाई जो है ना क्यों बढ़ चुकी है, रसिया यूक्रेन वगैरह वॉर वगैरह जो हुआ था, युद्ध वगैरह हुआ था, ये बहुत ही वायरल टॉपिक है, ठीक है। इससे ऊपर सवाल रह सकती है महंगाई का, ठीक है, या फिर युद्ध का असर, ऐसा सवाल भी रह सकती है, उसके ऊपर भी लिखने को बोला जा सकता है। तो ये सब चीज आप अच्छे से लिख सकते हैं। आइए महंगाई के ऊपर हम लोग अच्छे से बात करते हैं। महंगाई पर निबंध जो अगर बोला जाएगा तो आपको कैसे लिखनी चाहिए, ठीक है, इसके ऊपर आप देखना शुरू करते हैं। चलो आ जाओ, देखो ऐसे लिखना है महंगाई पे। वर्तमान की अनेक समस्याओं में से एक महत्वपूर्ण समस्या महंगाई है, ठीक है, एक समस्या है महंगाई। वस्तुओं की कीमत का बढ़ते जाना, दूसरे शब्दों में खरीदार की क्रय शक्ति का कम होना, उसका गरीब होना, साथ ही साथ लिख सकते हो जब से देश स्वतंत्र हुआ है तब से वस्तु की कीमतें जो है लगातार बढ़ती जा रही है। मतलब प्राचीन में क्या महंगाई थी उससे हम वर्तमान को जोड़े, ताकि यहाँ पे एक अच्छा असर पड़ते जा रहा है कि हाँ महंगाई को हम सही तरीके से यहाँ पे दर्शा पाए हैं। यहाँ पे लिख दिए हम, जब से देश स्वतंत्र हुआ है तब से वस्तुओं की कीमतें लगातार बढ़ती जा रही है। रोजमर्रा की चीजें 50 से 150 गुना तक की कीमत जो है वृद्धि हो चुकी है। जो देसी घी उन्नीस सौ सैंतालीस में एक रुपए किलो मिलता था, अब वही चार सौ रुपए किलो मिलता है। आज भी यह जो है बुद्धि आज भी यह जो है वृद्धि होती चली जा रही है, है ना। हम यहाँ पे एक वस्तु का उदाहरण ले लिए कि जो उन्नीस सौ सैंतालीस में एक रुपया में मिलती है, हम अंदाज से लिखे हैं, ठीक है। यहाँ पे तो एक रुपया में जो मिलती थी वही आज जो है यहाँ पे चार सौ रुपया में मिलती है, पांच सौ रुपया में मिलती है। आप यहाँ पे कोई और एग्जाम्पल लेके लिख सकते हैं कि उस समय जो पेट्रोल या डीजल मिलती थी उतना कीमत पे आज वही यहाँ पे इतना ज्यादा महंगी बिक रही है। तो आप कोई भी वस्तु का एक एग्जाम्पल ले सकते हैं ताकि टीचर जो पढ़े ना वहां पे उनको लगे कि ये बच्चा ना सही एग्जाम्पल लिया है, मतलब ये फांकी नहीं मारा, एकदम सही सही चीज लिखा है जो कि लिखना चाहिए था, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं।
महंगाई बढ़ने के कारण क्या क्या है, ठीक है। दूसरा हम यहाँ पे लिख दिए महंगाई बढ़ने के कारण, ठीक है। महंगाई वाला टॉपिक में हम लिख दिए कि आखिर महंगाई क्यों बढ़ती है, ऐसा लिख दिए, या फिर महंगाई बढ़ने के कारण। आप यहाँ पे डबल पेन से, मतलब सिंपल सी बात, एक पेन को दोबारा करके लिख दोगे तो बोल्ड हो जाएगा। डबल पेन कभी मत यूज करना एग्जाम में। महंगाई बढ़ने के कारण को हम लिख देते हैं, बाजार में महंगाई तभी बढ़ती है जबकि मांग अधिक हो, ठीक है, जबकि मांग अधिक हो, जब मांग ज्यादा होगा तभी जाकर जो है उसका मूल्य बढ़ेगा, ठीक है। किसी वस्तुओं की कमी हो जाए, मांग अधिक होने तथा वस्तुओं की कमी होने के भी अनेक कारण हो सकते हैं। दैनिक उपयोग की वस्तुओं में तभी मांग तभी बढ़ती है जबकि संख्या जनसंख्या में वृद्धि हो जाती है, अर्थात उपभोग करने वाले लोग की संख्या बढ़ जाए। सिंपल सी बात है, कोई भी वस्तु का कीमत कब बढ़ेगा, देखो हम यहाँ पे रिलैक्स होकर पढ़ाते हैं, आप लोग आराम से देखो, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, कोई हड़बड़ वाली बात नहीं है, आराम से देखते चलो, ठीक है। देखो महंगाई कब बढ़ेगी, जब जन, जब जो है सिंपल सी बात है उस वस्तु की कमी पड़ने लगेगी। अगर मान लो एक कंपनी है, वही कंपनी एक सामान को निर्माण करती है और वो सामान सब लोगों को चाहिए और वो कंपनी उतना सामान नहीं बना पाती है, तो वो क्या करेगी, वस्तु का कीमत बढ़ा देगी ताकि लोग उसको जो है उसको ज्यादा कंपनी को भी प्रॉफिट हो और लोग ज्यादा उतना भी ज्यादा उस पर लोड ना पड़े। सिंपल सी बात है, जब डिमांड बढ़ता है तो उसका प्राइस बढ़ ही जाता है, है ना। तो यहाँ पे वो चीज हम यहाँ पे अच्छे से लिख दिए हैं। और मेन जो है रोजमर्रा के चीज भी अगर ज्यादा अगर पैसा बढ़ रहा है, इसका मतलब है कि उसका डिमांड बढ़ रहा है, उसको लोग खरीदना ज्यादा चाह रहे हैं। लोग क्यों रोजमर्रा की चीजें ज्यादा खरीदेंगे, नमक का जो है ज्यादा से ज्यादा क्यों डिमांड हो रहा है, जनसंख्या बढ़ रही है, जितना जनसंख्या बढ़ रहा है उसके कारण जो है डिमांड बढ़ते जा रहा है, डिमांड बढ़ता है तो उससे महंगाई बढ़ती जाती है, है ना। भारत के स्वतंत्रता के बाद से लेकर आज तक जनसंख्या के तीन जनसंख्या में तीन गुनी वृद्धि हो चुकी है। इसलिए भारत जब से स्वतंत्र हुआ था तब से जो है आज तक जो है, ठीक है, तीन गुना जनसंख्या बढ़ चुकी है। उसके बाद यहाँ पे आगे लिखते हैं, जबकि स्वाभाविक रूप से तीन गुना मुंह और पेट भी बढ़ गए हैं। सही बात है, जब तीन गुना आबादी बढ़े हैं तो मुंह और पेट तो तीन गुना हो ही गया है, तो ये हम यहाँ पे लिख दिए। चलो, अतः जब मांग बढ़ी तो महंगाई भी बढ़ी। पहले भारत में गरीबी गरीबी की रेखा के नीचे वाले लोग अधिक थे। पहले लोग बहुत ज्यादा ही गरीब हुआ करते थे, जो कि क्या करते थे, वे दिन में एक बार रूखा सूखा खाकर पेट भरते थे। पहले आप देखते होंगे आसपास मोहल्ले वगैरह में कोई कोई लोग आते थे आपके घर पे, ज्यादातर लोग आते थे मांगने के लिए गेहूं, रोटी, जो सब्जी बना हुआ रहता था वो सब मांगने के लिए आते थे। लेकिन आज आते हैं नहीं आते, क्योंकि सब लोग अब थोड़ा सा आर्थिक स्थिति जो है सब लोग का सही हुआ है। और इसके कारण क्या होता है, अब ऐसे लोग की संख्या कम हुई है। अब अधिकतर लोग भारतीय पेट भर अन्न जल पा रहे हैं, ठीक है। अधिकतर भारतीय लोग जो है पेट भर अन्न और जल पा रहे हैं, क्योंकि उनके पास पैसा है, वो वस्तुओं को खरीदते हैं और वस्तुओं को खरीदेंगे तो उसका क्या होगा, उस वस्तु का डिमांड बढ़ जाएगा, डिमांड बढ़ेगा तो उसका पैसा तो बढ़ेगा ही, है ना। तो उसी को यहाँ पे वाक्य में लिखे हैं, इस कारण भी वस्तुओं की मांग बढ़ी है। आजादी के बाद से लेकर अब तक वस्तुओं का उत्पादन भी बढ़ा है, परंतु बहुत सी चीजों पर हम विदेशों पर निर्भर हो गए हैं। बहुत सी चीजों पर हम विदेशी पर विदेश विदेशों से पर निर्भर हो चुके हैं। परिणाम स्वरूप हर चीज महंगी होती जा रही है। परिणाम स्वरूप क्या हो रहा है, हर चीज महंगी होती जा रही है। आज जरूरत है यातायात के ईंधन को अपने देश में ही विकसित कर, करने की। यदि ऐसा हो गया तो महंगाई पर काफी हद तक नियंत्रण किया जा सकता है। आज सही बात है, महंगाई क्यों बढ़ रही है, क्योंकि विदेशों से सामान खरीद के लाया जा रहा है तो उसमें ज्यादातर जो है ना खर्च पड़ जाती है, तो इसके कारण क्या होती है, महंगाई बहुत ज्यादा ही बढ़ जाती है। जैसे यहाँ पे डीजल पेट्रोल का दाम क्यों बढ़ता है, क्योंकि बाहर के देशों से खरीदना होता है, है ना, तो इसके कारण क्या होता है, उसकी कीमत बहुत ज्यादा ही बढ़ जाती है। तो यहाँ पे आज जरूरत है कि वो सारी जो भी हम जिस जिस सामान पे बाहर के देशों पर निर्भर करते हैं वो खुद के देश में बनाए, आत्मनिर्भर देश को बनाए। और साथ ही साथ यहाँ पे आप अभी जो वायरल टॉपिक है, एक महंगाई के बढ़ने का कारण ये भी है, जैसे कि रसिया और युद्ध में, रसिया और यूक्रेन में युद्ध चल रहा है, इसके कारण जो है विभिन्न देशों को महंगाई से जूझनी पड़ रही है। आप ये लिख सकते हैं। क्या होता है कि जो भी रसिया सामान, जो भी रसिया तेल पहुंचाता था वो अब तेल जल्दी नहीं पहुंच पाती है। बहुत सारे देशों को बहुत टाइप का कोयला नहीं पहुंच पाता है। तो ये सब आप कारण लिख सकते हैं, ठीक है। आप बढ़ाने चढ़ा बढ़ा चढ़ा के अच्छे से लिख सकते हैं एग्जाम में, कोई आपको रोकने वाला नहीं रहेगा कि भाई इतना क्यों लिख रहे हो, ठीक है। चलो तो आगे बढ़ते हैं, ठीक है। समझ में आया कैसे लिखोगे महंगाई के ऊपर? क्या लगता है आप महंगाई के ऊपर बोला जाएगा लिखने को तो नहीं लिख पाओगे? लिख लोगे ना? चलो आगे बढ़ते हैं। आगे हम लोग बढ़ते हैं आतंकवाद। क्या लगता है आतंकवाद इंपॉर्टेंट टॉपिक है? अरे बहुत ज्यादा ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, डबल स्टार मार्क्स ऑलरेडी लगा हुआ है, अंतरराष्ट्रीय समस्या है ये आतंकवाद, ठीक ना। तो बहुत ज्यादा ही इस पे मतलब इस साल जो है ना मतलब तेईस में भी देखोगे बहुत सारी बातें इस पे होने वाली है आतंकवाद के ऊपर, और बहुत सारे जो है ना मतलब अभी बाईस में भी प्लान वगैरह बहुत सारा गवर्नमेंट की तरफ से किया गया था। तो ये भी एक अच्छा टॉपिक है। और आतंकवाद तो देखो हर साल मतलब शुरू से लेके जब से बोर्ड बना है तब से ये आतंकवाद कभी ना कभी पूछ ही देता है, ठीक है, रिपीट तो ये करते रहता है इससे निबंध में। तो इसको हम क्यों छोड़े, इसको तो अच्छे से देखना है, इसको डबल स्टार मार्क्स लगाए हैं तो श्योरली इसको अच्छे से देखिएगा। आतंकवाद के ऊपर आप कैसे लिख सकते हैं अच्छे से, चलिए इसके ऊपर बात करते हैं। देखो आपको ना ऐसा लगता होगा कि हम आतंकवाद के ऊपर लिख लेंगे, पुलवामा अटैक ये वो, लेकिन आप जो है सही अगर तरीके से लिखोगे ना, टीचर को बस खुश होना चाहिए, मतलब टीचर कहे कि भाई ये तो लिखा है, ये तगड़ा लिखा है, सबसे अलग लिखा है।
ठीक है, चलो इसके ऊपर बात करते हैं, महंगाई के ऊपर कैसे लिखना है। यहाँ पे देखो आप भूमिका लिख सकते हो, लिखने का मन हो तब, नहीं लिखने का मन हो तो ये मत लिखना, ठीक है, और लिखने का मन हो तो लिख देना, अच्छा रहेगा, ठीक है। और ऐसे करके स्टार्ट करना। आतंकवाद सीमित व्यक्तियों द्वारा अपनी स्वार्थपूर्ण आकांक्षाओं की पूर्ति के लिए बलपूर्वक लोगों को भयभीत कर तथा गैर कानूनी ढंग से चलाया जाने वाला एक हिंसक आंदोलन है। सबसे पहले हम आतंकवाद के बारे में लिख दिए, जैसे कि महंगाई टॉपिक था तो महंगाई के बारे में लिख दिए थे, तो यहाँ पे जैसे आतंकवाद टॉपिक है तो आतंकवाद किसे कहते हैं इसके बारे में लिख दिए हैं, है ना। क्या लिखे हैं यहाँ पे, आतंकवाद सीमित व्यक्तियों द्वारा अपनी स्वार्थपूर्ण आकांक्षाओं की पूर्ति के लिए बलपूर्वक लोगों को भयभीत कर तथा गैर कानूनी ढंग से चलाया जाने वाला एक हिंसक आंदोलन है, ठीक है। तो इस तरीके से लिख सकते हो, जरूरी नहीं है कि ये आप याद करो और इसको रटो, आप अपने अंदाज में लिख सकते हो, हम तो बस एक एग्जाम्पल दे रहे हैं, ठीक है। आप ऐसे लिख सकते हो, ऐसे लिखोगे तो अच्छा मार्क्स मिलेगा। आगे देखते हैं, इसका संचालन वर्तमान शा, शासन व्यवस्था को उखाड़ फेंकने के लिए बम विस्फोट, विमान अपहरण, आक्रमण आदि आतंकवादी हिंसक अपरा जो है हिंसात्मक आपराधिक गतिविधियों द्वारा किया जाता है। देखो मेनली जो है ना आतंकवाद का क्या कारण होता है, इसका संचालन मेनली क्या हो, क्यों होता है आतंकवाद का संचालन, क्योंकि वो चाहते हैं कि जिस देश में, कोई भी देश में जो भी वर्तमान शासन प्रणाली है उसको उखाड़ के फेंके। जैसे अगर इस देश में कोई एक शासन चला रहा है, कोई एक पार्टी, तो उसका मन है कि उस शासन प्रणाली को बर्बाद कर दे या फिर इस देश को चैन से रहने ही नहीं दे। आतंकवाद का मेन मकसद यही होता है। तो इस सब चीज को आप बहुत ही जितने अच्छे से लिखोगे उतना ही ज्यादा अच्छा होगा, आ, मतलब उतना ही अच्छा इंपैक्ट पड़ेगा टीचर पे, ठीक है। देखो अपने लोग को ना ये सोच के लिखना है कि भाई इसके बारे में सही में अगर कैसे लिखा जाए, इसको दर्दनाक या फिर उसको बताए कनेक्टिंग टाइप का फील करवाना है टीचर को, ठीक है, कि अगर इस टॉपिक को लिख रहे हैं ना तो वो टीचर कनेक्ट कर पाए, उसको लगे कि हाँ एक्चुअली में यही हो रहा है, ठीक है। तो आतंकवाद के बारे में लिखिए। अब देखो आतंकवाद का यहाँ पे अर्थ थोड़ा सा बताते हैं, ठीक है। आतंकवाद का अर्थ यहाँ पे लिख दिए, आप अपने एग्जाम में क्या करना, डबल एक एक बार लिख देना, उसी के ऊपर दोबारा चला देना तो वो बोल्ड हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसे लिख देना आतंकवाद का अर्थ और अंडरलाइन कर देना, ठीक है। डबल पेन, ब्लू पेन मत, जो अगर ब्लैक कर रहे हो तो ब्लैक से ही लिखना, अगर ब्लू से लिख रहे हो तो ब्लू से ही लिखना, ठीक है, लेकिन डबल पेन मत यूज करना। आतंकवाद शब्द का अर्थ है भय का सिद्धांत, ठीक है। आतंकवाद शब्द का अर्थ क्या है, भय का सिद्धांत, मतलब भय, मेनली आतंकवाद क्या चाहते हैं कि उसका भय बना रहे, उसका डर बना रहे, ठीक है। जब डर के माध्यम से अपनी बात मनवाई जाए तब आतंकवाद का असली रूप आ, हमारे सामने आता है। आतंकवाद अंग्रेजी के टेररिज्म, ठीक है, टेररिज्म का हिंदी रूपांतरण है, मतलब आतंकवाद का हम इंग्लिश में बता दिए टेररिज्म होता है, ठीक है, ये भी लिख दिए, टीचर को पता चला अच्छा इसको इंग्लिश में भी पता है, ठीक है। जनता में भय फैलाने वाले लोगों को आतंकवादी कहा जाता है, सही बात है, जनता में जो भय फैलाने वाले लोग होते हैं उसको आतंकवादी कहते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं, आतंकवाद शब्द मनुष्य को आतंकित करता है, ठीक है। और देखो ये टॉपिक क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप जानते हो इस साल जम्मू कश्मीर का भी बहुत सारा मैटर है, ठीक है, कुछ भी हो सकता है इसके ऊपर। तो ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, दिसंबर जनवरी अभी मंथ है अभी अपने अपने पास बाकी, इसमें कुछ भी हो सकता है। तो ये आतंकवाद वाला टॉपिक तो आप जरूर से याद रखना, ठीक है। और आतंकवादी अपने स्वार्थों की पूर्ति के लिए, चाहे राजनीतिक हो, सामाजिक हो, धार्मिक हो, लोगों में भय उत्पन्न करते हैं। देखो इसमें राजनीतिक मुद्दा भी हो सकता है, दूसरे देश के लोग चाहते हैं कि इस देश में ये पार्टी शासन ना करे, इसके लिए आतंकवाद फैलाते हैं। या फिर ऐसा होता है कि सामाजिक दंगे हो, इसमें लोग चैन से नहीं रह पाए, या फिर ऐसा होता है कि हम इस धर्म का प्रचार करें, ठीक है, उसके लिए आते हैं कि भाई दूसरे धर्म के लोगों को रहने नहीं देंगे, ठीक है, ऐसा भी चलते रहता है। तो ये सब कुछ मुद्दे हो सकते हैं, इसके कारण जो है उसका एक निजी स्वार्थ होता है, उस व्यक्ति का पर्सनल वो स्वार्थ होता है, इसके लिए वो ये सब आतंकवाद आतंक, ये जो है आतंक फैलाता है, ठीक है। इनके दिल कठोर और निर्मम होते हैं, कोई ममता वाली चीज नहीं होती है इसके दिल में। इन्हें किसी भी लाभ हानि से मतलब नहीं होता है, इसका एकमात्र लक्ष्य समाज में आतंक फैलाना होता है। ये मासूम लोगों को हत्या करके, सार्वजनिक स्थलों पर बम विस्फोट करके, संपत्ति को हानि पहुंचाकर और तोड़फोड़ कर समाज में जो है ना, समाज में क्या करता है, समाज में जो है ना, समाज में क्या करता है, ये जो है आतंक फैलाते हैं। ऐसा कर ये हर क्षण जो है जनजीवन को त्र, त्रसित करते हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पे आतंकवाद के बारे में लिखिए। उसके बाद देखो कारण इसके बारे में आप लिख सकते हो कि क्या कारण होते हैं आतंकवाद के, यहाँ पे कारण क्या होते हैं ये भी आप लिख सकते हो, ठीक है। वास्तव में आतंकवाद जो है अतिवाद का दुष्परिणाम है, जितना जिसको छूट मिला है ना उतना ही ज्यादा मतलब वो बढ़ते चला है। बढ़ती जनसंख्या, अशिक्षा, बेरोजगारी, सामाजिक आर्थिक विषमताएं, स्वार्थ, धर्मार्धता, वैचारिक मतभेद, भौगोलिक एवं ऐतिहासिक कारण, सांस्कृतिक टकराव, वैज्ञानिक प्रगति, व्यक्ति का अहंकारी होना तथा अपने सत्ता को दर्शाना, ठीक है, अपनी सत्ता को दर्शाना आदि आतंकवाद के प्रमुख कारण है, ठीक है। मतलब कुछ कारण हो सकते हैं, या तो धर्म के मामले में हो सकता है, या जनसंख्या के मामले में हो सकता है, या फिर कोई भी भौगोलिक कारण हो सकते हैं, ठीक है। जमीन को कब्जाना, एक देश दूसरे देश का जमीन अगर कब्जाना चाहता है तो इसके लिए वहां पे आतंकवाद फैलाता है, बहुत सारा चीज हो सकता है। करने के लिए धर्मार्ध लोग मानव धर्म को भूल जाते हैं और जो है क्या करते हैं, आतंकवाद बनकर अपना आतंक फैलाते हैं। तो कोई भी अपना निजी स्वार्थ के कारण आतंकवादी बन जाते हैं और समाज में अशांति फैलाने का काम वो करने लगते हैं, ठीक है। आतंकवाद के ऊपर आप अगर और अच्छे से लिखना चाहते हो तो इसमें और अच्छे से इंक्लूड कर सकते हो, पुलवामा अटैक के बारे में लिख सकते हो, ठीक है। साथ ही साथ कश्मीर में जो आतंकवादी का जो प्रभाव रहता था उसके बारे में आप लिख सकते हो, ठीक है। तो ये सब आप अच्छे से लिख सकते हैं। अब देखिए महत्वपूर्ण एक है नशा मुक्ति, और क्यों नशा मुक्ति महत्वपूर्ण है, स्पेशली हम ये बताते हैं नशा मुक्ति किस बोर्ड के लिए इंपॉर्टेंट है। bihar board के बच्चों के लिए, बीएसईबी बोर्ड के बच्चों के लिए नशा मुक्ति बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि देखो नीतीश कुमार जी जो हैं नशा मुक्ति पे बहुत ज्यादा ही जोर देते हैं और नशा मुक्ति इसलिए इंपॉर्टेंट बन जाती है, ठीक है, तो नशा मुक्ति पे हम बात करते हैं। हर लोग ये, ये सवाल में देख रहे हैं कि भाई नशा मुक्त बिहार बनेगा नहीं है, इसके ऊपर आप देखते हो कितना सारा न्यूज आते रहता है। तो ये टॉपिक एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है नशा मुक्ति के ऊपर, तो इसके ऊपर भी बात करते हैं। ठीक है, इसके ऊपर भी अच्छे से हम लोग बात कर लेते हैं, क्योंकि ऐसा भी टॉपिक आपके एग्जाम में आ सकती है, है ना, तो आपको इसको देखना चाहिए। चलिए इसके ऊपर पहले से एक नजर आप डालिए और फिर हम आपको अच्छे से समझाते हैं इसको। ठीक है बच्चों, तो स्टार्ट किया जाए, देखें इसको और आगे चलो। अब देखो नशा मुक्ति के ऊपर बहुत ज्यादा ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। देखो इस बार बोर्ड परीक्षा देने वाले हो, इस टॉपिक को जरूर से कंप्लीट करके जाना। ठीक है, इस टॉपिक को जरूर से कंप्लीट करके जाना। देखो क्या है नशा मुक्ति, डबल स्टार मार्क्स है। देश का भविष्य युवाओं को, को माना जाता है, सही बात है, इसलिए देश की प्रगति के लिए युवाओं का सही कदम पर चलना बहुत ही जरूरी होता है। देश के विकास में आज की युवा का विशेष योगदान होने वाला है। देश जो विकास करेगा उसमें युवा का बहुत योगदान होने वाला है। अगर युवा अगर सही कदम नहीं उठाता है तो देश का विनाश हो सकता है, है ना। तो ये ऐसे लिखे। उसके बाद देखो पिछले कुछ सालों में नशा लोगों को अपना आदि बना रहा है। नशा जो है अपने पास बुला रहा है सब लोगों को, आदि बना लिया, अपने में घेर लिया है सब लोगों को। आ, लोग नशेरी बनकर अपना अपना तथा अपनों का भविष्य बर्बाद करने को तुले हुए हैं। इसलिए हमें नशे से मुक्ति के लिए प्रयास करने की आवश्यकता है। आप देखते होंगे ना, इसके बारे में बहुत अच्छे से लिख सकते हैं। पहले जो मतलब लोग नहीं खाते थे, आज तो देख रहे हैं कि बच्चे बच्चे भी नशा करते हैं, है ना। तो ये सब कितनी बुरी आदत है। चलिए अब आगे इसके ऊपर बात करते हैं। आगे देखते हैं, इसके बारे में लिखते हैं। आज की युवा गुटखा, बीड़ी, सिगरेट और शराब पीकर खुद को शाही जीवन देने का प्रयास करता है। उसको लगता है कि हम गुटखा खा लेंगे, बीड़ी पी लेंगे, सिगरेट पी लेंगे, शराब पी लेंगे, इससे हम राजा महाराजा लगने लगेंगे या फिर हम बहुत ही अच्छे लगने लगेंगे, लोग हमसे इंप्रेस होंगे, लोग कहेंगे भाई इसके पास कितना पैसा है, लुटा रहा है। ठीक है, तो मतलब लोग ऐसे सोचते हैं, लेकिन आज वास्तविक में ऐसा कुछ भी नहीं है। जो सही बात है ना, आ, मतलब क्या ही बोला जाए इस सब के बारे में। आगे चलो, पर नशे से जीवन में सुधार नहीं किया जा सकता। नशे से जीवन में कोई भी सुधार नहीं हो सकता है। नशा जीवन की बर्बादी का सबसे बड़ा माध्यम है। लोगों में शिक्षा का अभाव होने के कारण लोग अपनी भलाई को नहीं समझ पा रहे हैं। इसलिए इस समय हमें नशा मुक्ति योजना के माध्यम से सभी को नशे से मुक्त हो, नशे से होने वाले नुकसान के अवगत करवाकर नशा छुड़वाने का प्रयास करना चाहिए। देखो हम लोग ये प्रयास तो कर सकते हैं, लेकिन वास्तविक जो बात है, सिगरेट के पैकेट पे उतना अच्छे से डिजाइन बना रहता है कि भाई इससे ये कैंसर हो सकता है, इससे ये हो सकता है, लेकिन फिर भी लोग नहीं देखते हैं, लोग वही करते हैं जो उसका मन होता है, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं।
अब आगे बढ़ते हैं और आगे इसके बारे में क्या लिखना है वो आपको बताते हैं, ठीक है। देखो हम यहाँ पे बहुत अच्छे से सारा चीज लिखा हुआ है, तो आप अगर इस टाइप से देखोगे तो अच्छा रहेगा। चलो आगे बढ़ते हैं, चलो आगे बढ़ते हैं। हमारे देश में युवा, हमारे देश में युवा जो है अपने आदर्श भगत सिंह और गांधी जी को ना मानकर फिल्मी हीरो को मानते हैं। सही जो बात है, आज जो है अब आदर्श जो है ना भगत सिंह को अब नहीं मानते हैं, गांधी जी को अब नहीं मानते हैं, ठीक है। जो युवा लास्ट समय पे स्टेटस डालते हैं, सही जो बात है वो, वो भी उस, उसको उनके विचारधाराओं को नहीं मानते हैं। ये क्या करते हैं, ये क्या करते हैं, जो फिल्म इंडस्ट्री के काम करते हैं, में काम करते हैं, पर आज के युवाओं, मतलब जो फिल्म इंडस्ट्री में काम करते हैं उन पर आज के युवाओं को जो है, युवाओं के हीरो युवाओं का ही जीवन बर्बाद कर रहे हैं, ठीक है। आ, मतलब जो भी यहाँ पे जो बता रहे हैं क्या चीज, हमारे देश के युवा अपना जो है आदर्श भगत सिंह या गांधी जी को ना मानकर फिल्मी हीरो को मानती है। जो फिल्म इंडस्ट्री में काम करते हैं उनको अपना आदर्श मानते हैं, पर आज के युवाओं के पर आज के युवाओं का हीरो युवाओं का ही बर्बाद, जीवन बर्बाद कर रहे हैं। वही सारे लोग जो फिल्म में काम करते हैं वही सब लोग आज अपना उन्हीं का जीवन बर्बाद करते जा रहे हैं। बड़े बड़े अभिनेता अपने स्वार्थ के लिए तथा कंपनियों से मिल रहे पैसों के लिए नशों का प्रचार कर रहे हैं। आज फिल्म इंडस्ट्री के बड़े नाम शाहरुख, सलमान और अक्षय कुमार जैसे बड़े अभिनेता गुटखे का विज्ञापन करते नजर आ रहे हैं, आते हैं, ठीक है। मतलब जो भी वर्तमान में चल रहा होता है उसके बारे में आप लिख सकते हो, उसके लिए कोई प्रतिबंध आप पे नहीं है, ठीक है। और आज के विज्ञापनों का जो है ना, तो यहाँ पे आप इस तरीके से और भी अच्छे से इसमें लिख सकते हो, ठीक है। इसको आप आराम से पढ़ लेना, ठीक है, इसको आराम से आप पढ़ लेना, इसके बारे में आप अच्छे से लिख लेना, ठीक है। इसमें कोई आपकी प्रतिबंध नहीं है, कोई भी दिक्कत नहीं है। चलो अब आगे यहाँ पे देखो, आकस्मिक घटना, बाढ़ की समस्या। एक बाढ़ की समस्या ना बिहार के लिए बहुत बड़ी एक समस्या होती है, या फिर कोई भी देश के लिए, मतलब कोई भी राज्य के लिए, हालांकि कोई भी देश के लिए बाढ़ की समस्या बहुत ही भयानक समस्या होती है, फिर भी ये बाढ़ की समस्या पर आपको अच्छे से देखना चाहिए, ठीक है। चलो बाढ़ की समस्या हम यहाँ पे डबल एक्स्ट्रा मार्क्स लगाए हुए हैं, श्योरली इसको अच्छे से देखिएगा। आकस्मिक घटना दे सकती है, आकस्मिक घटना बहुत सारा चीज हो सकता है उससे संबंधित, जैसे बिजली, बिजली का रखना जो होता है, बिजली से मौत, वो दिया जा सकता है, ठीक है, ठीक है, कुछ भी चीज हो सकता है। तो चलो बाढ़ की समस्या पर कैसे लिखना है वो आपको बताते हैं। देखो इसमें जीवन में ना भूल पा, जीवन में ना भूल पाने वाली घटना को अविश्वसनीय, अविस्मरणीय घटना कहते हैं, ठीक है। जीवन में ना भूल पाने वाली घटना को अविस्मरणीय घटना कहती है, जिसको हम जीवन में नहीं भूल सकते हैं। मेरे लिए आई बाढ़ अविश्वसनीय विस्मरणीय घटना है। कहते हैं मानव और प्रकृति के अटूट संबंध है, है ना। मानव और प्रकृति के बीच बहुत ही अटूट संबंध है। प्रकृति मानव को जीवन का उपहार देती है। प्रकृति को माता की संज्ञा दी जाती है। इसी को गोद में खेल, इसी के गोद में खेलकर बालक परम सुख का अनुभव करता है। लेकिन कई बार हमें प्रकृति का कठोर रूप भी दृष्टिगत होता है। प्रकृति के हम बहुत ही कठोर रूप को भी देखते हैं, आंधी देखते हैं, तूफान देखते हैं, हम लोग देखते हैं वो बाढ़ देखते हैं, वो जो है ना मतलब प्रचंड रूप नदियों का देखते हैं। सही जो बात है, बिहार के लोग तो अक्सर देखे देखा करते हैं। आगे बढ़ते हैं और ऐसी स्थिति में प्रकृति अत्यंत विनाशकारी रूप धारण कर लेती है। कुछ वर्ष पहले पटना में भी भयंकर बाढ़ का दृश्य देखने को मिला। मतलब यहाँ पे कोई भी आप अपने गांव का भी एग्जाम्पल ले सकते हैं। कुछ वर्ष पहले हमारे गांव, ये अपना गांव का नाम लिख दीजिएगा, इस गांव में भी बाढ़ का प्रभाव देखने को मिला और उससे क्या स्थिति वहां की हो गई थी, उस उस दर्दनाक स्थिति को आप बस अच्छे से दर्शा दोगे ना, काम अच्छे से हो जाएगा, <laughs> टीचर पे इंपैक्ट चला जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे वो सारा चीज लिख दिए, जैसे कि वर्षा के दिनों में यहाँ पे एक कहानी लिख दिए, जो भी मतलब हमें कहानी पता है या फिर आपको कहानी पता है वो आप कहानी लिख देंगे। जैसे कि हम यहाँ पे लिखे हैं बरसों वर्षा वर्षा के दिनों में गंगा नदी तथा बिहार की अन्य नदियों का जलस्तर इतना बढ़ गया कि दानापुर स्थित फौजी छावनी में नदी का पानी घुस गया। उससे वहां की स्थिति जो है नाजुक हो गई। फौजी छावनी की स्थिति जो है ना बारूद तथा अन्य अग्नि स्रोतों जो है शास्त्रों जो है अग्नि शस्त्रों जो है को बाढ़ में डूबने और बर्बाद होने की भीषण खतरा उत्पन्न हो गई। इतना ज्यादा पानी आ गया कि छावनी में पानी घुस गया था। ठीक है, इसलिए जो है ना ब्रिगेडियर ने उसकी सुरक्षा व्यवस्था के तहत यह निर्णय लिया कि दानापुर स्थित बांध का जो है को डायनामाइट से उड़ा दिया जाए ताकि पानी जो है फौजी छावनी में जल्दी से जल्दी निकल सके, छावनी से जल्दी से जल्दी निकल सके। वैसा ही किया गया। पूरे शहर में लगभग पंद्रह फुट पानी का जलस्तर फैल चुका था। दूसरे दिन से सरकारी सेवा प्रारंभ हुई। हेलीकॉप्टर से चूरा गुड़ का जो है पैकेट गिराया जाने लगा। कभी कभी चावल और ओ, ओ, और आटे के भी गिराए गए। नाव पर सलाई, मोमबत्ती, नमक, किरासन तेल तथा अन्य आ, मसाले भी बांटे जाने लगे। इस दशा <laughs> इस दशा में कुछ जो है स्वयंसेवी संस्थाओं की अहम भूमिका का निर्वाह जो है किया। बड़ा बड़ा जो है ना बड़ा हृदय विदारक दृश्य बन गया था। उक्त बाढ़ के विषय में याद कर आज भी शरीर सिहर उठता है। ठीक है, अगर कोई लोग बाढ़ की स्थिति को देखे है ना तो वो अच्छे से लिख सकते हैं। देखो इसमें यहाँ पे पटना का एग्जाम्पल लिया गया, आप अपने गांव का एग्जाम्पल लेना या फिर आप अपने शहर का एग्जाम्पल लेना, वो ज्यादा अच्छा से अच्छा रहेगा आपको एक्सप्लेन करने में। आप वहां से अच्छे से डिटेल वाइज लिख सकते हो। अगर आपको एक पेज भी लिखने का मन है ना तो आप आराम से लिख सकते हो। ठीक है, वो जो स्थिति थी वो स्थिति आप अच्छे से लिखेगा।
ठीक है, आगे बात करते हैं, आगे देखते हैं। देखो यहाँ पे है निम्नलिखित निबंध में से, निम्नलिखित निबंध से में से भी परीक्षा में प्रश्न पूछे जा सकते हैं। कुछ निबंध है ऐसे जिससे भी परीक्षा में प्रश्न आ सकते हैं। देखो हम यहाँ पे पांच तो आपको इंपॉर्टेंट बताए हैं, ठीक है, लेकिन आपको कुछ और निबंध है जो कि देख लेनी चाहिए क्योंकि इससे भी बोर्ड परीक्षा में प्रश्न रहती है। तो कुछ और निबंध है, इसको प्लीज आप लोग देख लिया करिएगा, इसको आराम से देख लीजिएगा। महिला सशक्तिकरण, इस पे बहुत ज्यादा ही जोर दिया जा रहा है, महिला सशक्तिकरण। वर्तमान परीक्षा पद्धति के गुण और दोष, ठीक है, जो भी परीक्षा प्रणाली है जिसमें आज क्या हो रहा है, बीपीएससी का पेपर लीक हो जाता है, कभी इसका पेपर लीक हो जाता है, कभी उसका पेपर लीक हो जाता है, कभी किसी को मतलब देख ही रहे हो, तो वो स्थिति के बारे में लिख सकते हो। मदिरा पान एक जो है सामाजिक समस्या, तो मतलब वही चीज बता दिए हैं आपको, मदिरा पान और ध्रुव जो आपको यहाँ पे बताए थे शराब के बारे में, नशा मुक्ति के बारे में बताए थे ना, तो बस वही चीज आप यहाँ पे भी लिख सकते हो। भ्रष्टाचार के बारे में लिख सकते हो, प्रदूषण के बारे में, प्रदूषण भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, आ, क्योंकि अभी देख रहे हो ना कि दिल्ली में लॉकडाउन तक लग गया था प्रदूषण के कारण, ठीक है, तो प्रदूषण बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मेरे प्रिय कवि, दहेज प्रथा, इसके ऊपर बहुत ज्यादा जोर दिया जाता है। आत्मनिर्भर भारत, ये भी अभी वायरल टॉपिक है। गणतंत्र दिवस आ जाएगा 25 जनवरी को, है ना, 25 जनवरी को गणतंत्र दिवस होगा और आपका एग्जाम फरवरी मार्च में होगा, है ना। तो आपके लिए ये गणतंत्र दिवस भी बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और छात्र और राजनीति, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। तो छात्र और राजनीति, छात्र का संबंध राजनीति से क्या होता है, इसको लिख सकते हैं। हालांकि एक चैप्टर था एक लेख और एक पत्र, है ना, भगत सिंह जी लिखे हैं, जिसमें सुखदेव जी की भी चर्चा है। तो भगत सिंह जी जो है ना, छात्रों से क्या अपेक्षा करते थे उसके बारे में भी बताया गया है उस चैप्टर में। तो आप चाहेंगे तो उस चैप्टर को भी अच्छे से लिख सकते हैं, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। या फिर अपने मन से छात्रों की क्या मतलब, आप अपने जिस कॉलेज में पढ़ते हैं उसमें भी देखते होंगे छात्र किस तरीके से राजनीति में भाग लेते हैं, या फिर आपके आस पड़ोस जो है ना, जो भी चुनाव वगैरह होता है उसमें विद्यार्थी लोग जो है कितना भाग लेते हैं, उस भूमिका को भी बहुत अच्छे से आप बता सकते हैं। तो ये कुछ जो है ना महत्वपूर्ण निबंध थी, ठीक है, ये कुछ महत्वपूर्ण निबंध थी जो कि आपको जानना चाहिए था, ठीक है, और वो आप अच्छे से जाने हैं। आ, ये निबंध आप अगर याद कर लेते हैं तो आप यकीन मानिए आपका कुल मिला के आठ मार्क्स कोई नहीं रोकने वाला है, कोई नहीं रोक सकता आपका आठ मार्क्स। लेकिन बशर्ते शर्त यही है कि आप सारे के सारे निबंध को अच्छे से ध्यान में रखेंगे, आप प्रॉपर वे में एग्जाम में लिखेंगे, है ना, आप रिजल्ट लाइए। देखो हम लोग को जो भी टॉपिक आप बोलोगे ना, जो भी टॉपिक पे बोलोगे क्लास लाने के लिए, हम उस टॉपिक पे क्लास लाएंगे। आपको जिस टॉपिक पे क्लास चाहिए आप हमें कमेंट करके बताइए, हम उस टॉपिक पे ऑब्वियसली आपके लिए क्लास लाएंगे। जो भी महत्वपूर्ण टॉपिक हो गया जिस पे आप वीडियो चाहते हैं वो आप हमें नीचे कमेंट करके सजेस्ट कर सकते हैं, उसके ऊपर हम वीडियो ला ही रहे ना। जो जो आप बोल रहे हैं, सौ प्रसंग व्याख्या बोले हम वो ला दिए, निबंध बोले हम वो ला दिए, समास बोले वो लाए, संधि बोले वो लाए, ठीक है। तो हर टॉपिक पे वीडियो लाते चल रहे हैं, बस आप बताते चलिए, हम उस टॉपिक पे वीडियो लाते चलेंगे, ठीक है। देखो यहाँ पे निबंध में जितना सारा था वो हम आपको बता दिए।
अभी देखो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक, कमेंट और शेयर कर लेना, ठीक है। जैसा आपको अच्छा लगा, कैसा लगा वो आप हमें नीचे कमेंट करके बता देना, अच्छा लगता है प्यारा सा कमेंट आप लोग का, ठीक है। आ, सर आपने तो हमारा दिमाग में निबंध-लेखन सेव कर दिया, thank you so much. ये मतलब आ, ये है आप लोग उतना मन से देखे हो, इसी वजह से आपके दिमाग में वो लाइक सेव हो चुका है, ठीक है। और कोई सवाल है और कोई भी दिक्कत है तो वो आप हमसे बोल सकते हैं। इंग्लिश में कौन कौन सा ऐसे आएगा, तो देखो इंग्लिश में भी सेम टॉपिक आप रख सकते हैं, हालांकि कुछ कुछ अलग से हो सकती है तो वो हम आपको अलग से इंग्लिश के लिए ऐसे आपका अलग से क्लास ला देंगे जिसमें प्रॉपर अच्छे से उसमें बताया जाएगा, ठीक है। तो ऐसे के लिए अलग से ला देंगे हम इंग्लिश के लिए, इंग्लिश सब्जेक्ट के लिए, क्लियर। और आ, बाकी बच्चों देखो आ, सिंपल सी बात है, एक चीज हम आपको बताते हैं, जो भी अभी कॉमर्स के बच्चे हैं, ठीक है, जो भी कॉमर्स, अभी सब सुनना, साइंस आर्ट्स कॉमर्स तीनों रुको, अभी हम बता रहे हैं। कॉमर्स के जो भी बच्चे हैं उन लोग का अभी क्लास है आठ बजे में, ठीक है, एट पी एम में अभी आप लोग का क्लास है आठ बजे शाम में, अभी कुछ देर बाद ही क्लास होगी, जिसमें आपका अकाउंट का क्लास होने वाला है, अकाउंट चैप्टर नंबर टू का जितना भी ऑब्जेक्टिव हो सकता है ना पार्टनरशिप का, वो आपका कंप्लीट होने वाला है आठ बजे में। आ, कौन से चैनल पे, एडू आदित्य चैनल पे आप सर्च कर लेना एडू आदित्य यूट्यूब पर, और आपको चैनल मिल जाएगा, उस चैनल पे जाना और आठ बजे क्लासेस होने वाली है। और साइंस साम्राज्य चैनल पे, ठीक है, साइंस वाले बच्चों के लिए आप बताते हैं, ठीक है, साइंस वाले बच्चों के लिए बता रहे हैं, साइंस वाले बच्चों का देखिए आठ बजे ही, ठीक है, अभी कुछ समय बाद ही आपका जो है फिजिक्स का, ठीक है, आपका फिजिक्स जो सब्जेक्ट है इंग्लिश मीडियम के लिए, ठीक है, इंग्लिश मीडियम के लिए आप लोग का जो है चैप्टर नंबर टू स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, चैप्टर नंबर टू स्टार्ट हो रहा है। देखो हिंदी मीडियम के भी बच्चे ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि साइंस में ज्यादातर हिंदी और इंग्लिश नहीं होता है, और आपको समझाएंगे टीचर तो हिंदी में ही, तो हिंदी मीडियम के भी बच्चे देख सकते हैं, लेकिन इंग्लिश मीडियम के लिए प्रॉपर वो है, ठीक है, हिंदी मीडियम के भी बच्चे जा सकते हैं, आप लोग देख सकते हैं। और ये कहाँ मिलेगा, ये अभी चैप्टर टू पूरे अच्छे से वन शॉट क्लास है, मतलब एक क्लास अच्छे से होगा दो अढ़ाई घंटे का, ठीक है, और आपका पूरा चैप्टर टू अभी आठ बजे से जो स्टार्ट होगी उसको खत्म कर दिया जाएगा। कहाँ पे मिलेगा, आप यूट्यूब पे सर्च करना चैनल, ठीक है, साइंस साम्राज्य, ठीक है, साइंस साम्राज्य, ये सर्च करना यूट्यूब पे चैनल आ जाएगा, उस चैनल पे अभी चैप्टर टू की क्लास होने वाली है। और आर्ट्स के बच्चों, ठीक है, आर्ट्स के बच्चों आप लोग के लिए हम जल्द प्लान कर रहे हैं, ठीक है, जल्द प्लान कर रहे हैं। देखो अभी हम आपके लिए हिंदी इंग्लिश करवा ही रहे हैं, ठीक है, ऐप पर लगातार अपना Education Baba App पर लगातार क्लास चल रही है, हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस, इस सब का लगातार क्लास चल ही रही है, ताकि आप लोग का सब कुछ अच्छे से जल्दी से जल्दी खत्म हो जाए। और आप लोग के लिए भी जल्द से जल्द यूट्यूब पे भी प्लान कुछ ला रहे हैं। और हाँ, एक और चीज, एक और चीज हम लोग का यहाँ पे क्या है, एक उम्मीद बैच आया है, आ, ठीक है, उम्मीद बैच है, उम्मीद बैच अभी ज्वाइन करना आपके लिए जरूरी है या नहीं है? देखो आ, क्या है, उम्मीद बैच आपका स्टार्ट हो रहा है एक दिसंबर से, ठीक है, एक दिसंबर से स्टार्ट हो रहा है। आ, इस बैच में आपको सारा चीज पीडीएफ प्रॉपरली मिल जाएगा, ठीक है, जो कि आपको यहाँ पे हम धीरे धीरे करके जो देंगे वो आपको एक साथ इस बैच में मिल जाएगा। और इसमें क्या होगा, आप प्रॉपरली एक पीडीएफ इसमें क्या होगा, आपका प्रॉपरली एक पीडीएफ में पूरा चैप्टर हो जाने वाली है, मतलब आप आराम से उसका प्रिंट निकलवा के अपने सामने रख के पढ़ सकते हैं, नो डाउट, नो कोई टेंशन, आराम से पढ़ाई होगी उससे, ठीक है। तो पीडीएफ ये मिल जाएगी, साथ ही साथ आपको यहाँ पे हम लोग पीडीएफ जो देंगे वो क्या रहेगी, हमारी तरफ से गेस, फाइनल गेस रहेगा, ठीक है, that's final guess रहेगा। ये साइंस, कॉमर्स और आर्ट्स तीनों स्टूडेंट के लिए है। और अभी जो है इस बैच का फी जो है सात सौ निन्यानवे है, ठीक है, सात सौ निन्यानवे है, क्योंकि इसका फी जो था ना नौ सौ निन्यानवे था, नौ सौ निन्यानवे है, लेकिन अभी जो है एक दिसंबर से पहले करते हैं तब ये सात सौ निन्यानवे मिल जाएगी। अगर एक दिसंबर को अगर करते हैं, ठीक है, एक दिसंबर को अगर करते हैं तब जाके नौ सौ निन्यानवे फी लगने वाली है, ठीक है। अगर एक दिसंबर से पहले कर लेंगे तो सिर्फ सात सौ निन्यानवे में आपको पूरा कोर्स मिल जाएगा। ये उम्मीद बैच, इसमें प्रॉपरली जो जो इंपॉर्टेंट चैप्टर्स होंगे वो भी बताए जाएंगे, इंपॉर्टेंट जो भी वीडियोस होंगे या मॉडल पेपर, पिछले साल के क्वेश्चन पेपर, ये सब की भी प्रैक्टिस करवाई जाएगी। तो आप उम्मीद बैच भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके लिए आप बस कॉल कर लीजिएगा इस नंबर पे, या Education Baba App डाउनलोड करके वहां से आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। इस नंबर पे आप कॉल कर लीजिएगा अधिक जानकारी के लिए, अगर कोई भी जानकारी चाहिए इस बैच के बारे में, ठीक है। ये दो नंबर आपको दे देते हैं, ठीक है, ये दो नंबर है, आप इस पे कॉल करके पूछ सकते हैं बैच के बारे में, और नहीं तो directly education Baba app install करिए और आराम से वहां से जाके बैच को ज्वाइन कर लीजिए, कोई भी प्रकार की दिक्कत नहीं होने वाली है। एक स्टूडेंट बोल रहे हैं सर पेमेंट करवा दिए हैं, बाय now का ऑप्शन नहीं हट रहा है। तो बाबू इस नंबर पे बात कर लो आप प्लीज, इस नंबर पे आप बात कर लीजिए, जो भी आपको बताएंगे उस चीज को फॉलो कर लीजिएगा, ठीक है। क्योंकि आप पेमेंट किए हैं, अगर बाय now का ऑप्शन नहीं हटा है तो उस नंबर पे बात करिए प्लीज, बात कर लीजिए उस चीज को। हम लोग बहुत इस चीज को सीरियस लेते हैं। और हाँ, छब्बीस जनवरी हम आपको बोले हैं, छब्बीस जनवरी गणतंत्र दिवस, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है निबंध, इसमें कोई शक नहीं है। छब्बीस जनवरी, हाँ वही तो बोले हैं। और बाकी जो है ना अपना बुक अगर हिंदी हिंदी इंग्लिश का, देखो सिंपल सी बात है, इंग्लिश का नहीं, सॉरी इंग्लिश का नहीं ला पाए हैं इस साल। अगर हिंदी का अगर आपको बुक चाहिए ना, मतलब जिसमें हम प्रॉपरली अपने अच्छे से क्वेश्चंस वगैरह दिए हैं, तो हिंदी का बुक भी आप Education Baba App से ऑर्डर कर सकते हैं, ठीक है। बुक भी ऑर्डर करेंगे और आपके घर पे बुक डिलीवर हो जाएगा, तीन से तीन दिन में, हाईएस्ट चार दिन में आपके घर पे पहुंच जाएगा बुक, और अपने सामने रख के वो बुक से पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो हम लोग बुक भी ला चुके हैं अपना गेस पेपर, ऑब्वियसली आपके एग्जाम के लिए, तो बुक भी आप Education Baba App पर बुक सेक्शन में जाके ऑर्डर कर सकते हैं, ठीक है। जाइए, आप लोग का क्लास है, ठीक है, आप लोग का क्लास है, आ, ये सब स्टूडेंट्स कॉमर्स वाले 8 बजे अकाउंट, साइंस वाले 8 बजे फिजिक्स, साइंस साम्राज्य पे जाइए। और साइंस साम्राज्य नया चैनल है, आप लोग का प्यार सपोर्ट की हमें बहुत जरूरत है, तो दिखाइए थोड़ा सा वो चीज, और बहुत इंतजार है आप लोग का। आइए साइंस साम्राज्य पे, आइए एडो आदित्य पे, ठीक है। चलिए हम लोग मिलते हैं कुछ ही समय बाद, ठीक है, तब तक के लिए बाय बाय।